हलो दोस्तों आपका हमारे चैनल कोगवेश फूड में स्वागत है आज हम लेकर आए हैं आपके लिए भर्वा करेली की रेस्पी बहुत ही स्वाधिस्ट करेले बन करके हमारे तयार होंगे जब आप इस्ट्रिक से बनाएंगे तो ये करेले बिल्कुल भी कड़वाएंगे न करेले ब nehme ज्यादा अंदर तक इसको हम नहीं छी लेंगे, इसी तरह से हम सभी करेलो की उबरी लेर को हटा लेंगे और चाकू से बीच में लंबा कट लगा देंगे, जिसमें मसाला भरेंगे तो इस तरह से लंबा सा कट लगा लेंगे, यदि आपके करेले सॉफ्ट हैं इनमें पर इनकी बीजों को मैं धूस तरह से खा रहे हैं क्योंकि यह हाड हो गया है, इस तरह से उने सारे बी जो को हटा दिया है, और जो करेले हैं इस तरह से हमने इनको साफ कर लिया है, अब इसके बीच में हम 14 चमच के करीम नमक की डालेंगे, जिसके कि इसकी कड़वा हट हो फो अच्छे से निकल जाए, ऽौतह प्रपार चमची नमक डाल करके हम सारे करेलों को तैयार कर लेंगे, इसी तरह से हमने सारे करेले तैयार कर लिए हैं, और एक बाउल में इस तरह से हमने रग दिया है, अब इसकी उपर से हम लगा देंगे हलका सा नमक, करीब आधा चमच, जिससे की जो उपरी परत की कड़वाहट है, वो भी अच्छे से निकल जाए, इसको हलका सा टॉस कर लेंगे इस तरह से, और इनको 2-3 घंटे के लिए कबर करके हम रख देंगे, जिससे की जो इसकी कड़ के दो बार में धोलेंगे, जिससे की जो इसमें नमक है और कड़वाहट है वो अच्छे से साफ हो जाए, इस तरह से इसमें हम डाल करके पानी निकाल देंगे, जिसमें नमक होगा व अच्छे से साफ हो जाएगा, बढर्भा करेले बनाते समय यह प्रोसेस करने जरूरी है, जिससे कि इसका जो नमक और कड़वाहट होगी वो अच्छे से निकल जाएगी और तभी करेले हमारे बहुत ही स्वाधिस्ट बनेंगे और बिल्कुल भी कड़वाएंगे नहीं इसी तरह से हमने सारे करेलो को निचोड दिया है पानी से इसके लिए बनाएंगे मसाला यहाँ पर एक पैन में हम डालेंगे दो चमच साबुसौफ एक चमच जीरा आधा चमच मिती और एक चमच ही डाल देंगे इसमें हम सूखा धनिया और इसको slow flame पर अच्छे से भून लेना है इसको बढ़िया से हम भून लेंगे इसका color change होने तक इस तरह से अब इसमें मिला देंगे 14 चमच कलोंजी और आधा चमच मिला देंगे राई इसको भी हमें हलका सा ही roast करना है इनको हम बाद में डालेंगे साथ में डालेंगे गैस क प्याच को इस तरह से ग्रेट कर लेंगे आप चाहे तो इसका पेष्ट भी बना सकते हैं पर हमने यहां पर ग्रेट किया है अब इसमें मिलाएंगे 14 चमच हल्दी पाउडर और एक से दो चमच मिलाएंगे इसमें धनिया पाउडर और एक चमच मिलाएंगे इसमें लाल मिर और इसमें मिला देंगे एक से दो चमच सर्सू का ओयल सर्सू का ओयल मिलाने से मसाला बहुत ही टेस्टी तयार होगा जरूर बना करके ट्राइ कीजिएगे इस तरह से मसाला इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारा मसाला बन करके तयार है आप चलेंगे इसको भरेंगे करेले में तो इस तरह से करेला लेंगे और इसमें एक से डेड़ चमच मसाला भर लेंगे जितने साइच का हमारा करेला है उसी के कॉर्डिंग ही इसमें हम मसाला भरेंगे ओबर फ्लो नहीं करेंगे मसाले को जितना अच्छे से भर जाए इसमें इसमें एक मसाला रहें करेला क करेली नोटे समय सकते हैं, तो सर्षो के ओयल में स्वादिस्त बनते हैं ओईल गरम हो जाए तो चोटा हIGH चमच मिला देंगे इसमें हम और इसे ज़ादा कुछ नहीं डालेंगे, इसके बाद एक एक करेला करके इस तरह से घड़ा हम और तरह से तरह से डगधेंगे, और पांच मिट के बाद ही इसको हम पल्टेंगे जिससे की दूसरी साइड भी अच्छे से ये फ्राई हो जाएं आप चाहे तो इनको धागे से बान भी सकते हैं जिससे की मसाला बाहर ना आए हमने इनको डारेक्ट ही इस तरह से बना लिया है और इसी तरह से दो तीन मिट के बाद इसको हम लॉट्टू मीडियम ही रखना है हाइ फ्लिम पर इनको फ्राई नहीं करेंगे इनको हमने चेक कर लिया है बीच में इनकी उपली ले अच्छे से पख गई है अब हम गैस की फलिम को अफ कर देंगे ऑद होने के बाद हम करेंगे प्लेटिंग ॉर हमारे स्वाधिश्ट करे करेले बन करके तयार हो गए हैं बिना कड़वा हटके आप भी इस तरह से जब करेले बनाएंगे भरवा तो बहुत ही स्वाधिस्ट बनेंगे आपको हमारी रेस्पी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइएगा और प्लीज हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना म बूलिएगा अपना किंती समय देने के लिए थैंक यू